आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solutions पाओ। Download now.
हेलो फ्रेंड्स, हमारा जो क्वेश्चन है उसमें बोला गया है इसको इंटीग्रेट करना है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम ये नीचे रूट है ना, इसको हटाने की कोशिश करेंगे, मतलब रैशनलाइजेशन करेंगे। तो अंडर रूट में x प्लस में a और माइनस में क्या है, अंडर रूट में x प्लस में सिक्स है, ठीक है। तो इसमें हम मल्टीप्लिकेशन कर देंगे किसके साथ, x प्लस में a और ये अंडर रूट में और प्लस में under root of x plus में सिक्स डिवाइडेड बाई भी करेंगे इसी से, ठीक है। तो ये बैलेंस बैलेंस्ड रहेगा, ठीक है। और प्लस में ये अंडर रूट में x प्लस में क्या हो गया, सिक्स हो गया, ठीक है। और यहाँ पर dx चल रहा है तो dx चलने दो, ठीक है। तो देखो ये हो जाएगा मेरा a प्लस a माइनस में b और a प्लस में b, उसका फॉर्मूला क्या होता है, a स्क्वायर माइनस में b स्क्वायर। और ऊपर क्या चलेगा मेरा, ऊपर चलेगा x प्लस में a और प्लस में under root of x plus में six divided by a square करेंगे तो कितना हो जाएगा, अंडर रूट हट जाएगा, सिर्फ बचेगा x प्लस में a माइनस में बी स्क्वायर करेंगे तो ये अंडर रूट हट जाएगा, बचेगा क्या, x प्लस में सिक्स है, माइनस से मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो माइनस में एक्स और माइनस में सिक्स हो जाएगा, ठीक है। और ये dx और इसका इंटीग्रेशन, ठीक है। चलो अब देखो यहाँ पर x माइनस में x तो गया, a माइनस में सिक्स बचा और a माइनस सिक्स एक्स कॉन्स्टेंट है, ठीक है। तो कांस्टेंट को हम बाहर ले लेते हैं, तो अंदर क्या होगा, अंदर होगा मेरा x प्लस में a और ये dx हो जाएगा, इंडिविजुअली कर देते हैं dx के अंदर मल्टीप्लिकेशन, और प्लस में इंटीग्रेशन ऑफ x प्लस में सिक्स और ये अंडर रूट में और ये dx हो जाएगा, ठीक है। और ये a one by a minus में सिक्स ये सभी में मल्टीप्लाइड है, मल्टीप्लाइड है, ठीक है। चलो तो देखो अब क्या होगा, अंडर रूट में x का इंटीग्रेशन क्या होता है, देखो हमको पता है कि x के पावर में n dx अगर है, इसका इंटीग्रेशन करते हैं, ठीक है। तो ये आता है मेरा x के पावर में n plus one divided by n plus one, एक कांस्टेंट लगाना है तो कांस्टेंट लगा देते हैं, ठीक है। तो इसी तरह से अगर मेरा x, x के पावर में क्या हो, वन बाई टू हो, या फिर अंडर रूट में x होगा, ठीक है, इसको हम वही बोलेंगे। तो dx इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो देखो x की पावर में कितना आएगा, one by two plus one divided by one by two plus one, ठीक है, प्लस में कांस्टेंट। तो ये देखो एक ये हो जाएगा x की पावर में थ्री बाई टू, एक्स की पावर में थ्री बाई टू, और यहाँ देखो यहाँ भी हो जाएगा थ्री बाई टू, तो थ्री बाई टू करेंगे तो ऊपर चला जाएगा और प्लस में सी, मतलब टू बाई थ्री एक्स की पावर में कितना है थ्री बाई टू। तो यहाँ भी कितना हो जाएगा, देखो यहाँ पर हमारा हो जाएगा is equal to one by a minus में सिक्स।
और x प्लस में a है, ठीक है? तो x प्लस ए इसके पावर में कितना हो जाएगा? थ्री बाई टू और यहाँ पर देखो टू बाई थ्री से मल्टीप्लिकेशन तो टू बाई थ्री से मल्टीप्लिकेशन और प्लस में दूसरे वाले का भी कितना हो जाएगा देखो, दूसरे वाले का हो जाएगा two by three x plus में सिक्स इसके पावर में कितना? थ्री बाई टू हो जाएगा, ठीक है? और ये हो गया अपना ब्रैकेट बंद और ये प्लस में एक कांस्टेंट सी, ठीक है? तो ये होगा हमारा क्या आंसर। तो होप आपको समझ में आया होगा। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।